हेलो दोस्तों, welcome to inclusive study centre. इस वीडियो में यूपीपीसीएस आरओ एआरओ की जो नोटिफिकेशन आने वाला है उसकी एक बड़ी अपडेट आ रही है, उसके बारे में हम बात करेंगे और इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर कट ऑफ कितनी गई थी उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Inclusive Study Center, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। किसी भी गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट के लिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो ये मेरा लिंक है इस टेलीग्राम ग्रुप पर, आप यहाँ जाकर देख सकते हो बायो में, तो उस पर आप जाके मुझे मैसेज कर सकते हो। इसके साथ साथ अब हम बात करते हैं इसके नोटिफिकेशन के बारे में। देखना इसका जो नोटिफिकेशन है जुलाई एंड तक आ जाएगा, और अगर जुलाई एंड तक इसका नोटिफिकेशन नहीं आया तो समझ लेना कि इसका नोटिफिकेशन 10 अगस्त से ज़्यादा नहीं आएगा। ये मैक्सिमम 10 अगस्त में बता रहा हूँ आपको, 10 अगस्त तक आपका इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये नोटिफिकेशन के बारे में बात हो गई। जहाँ तक बात है जो नंबर ऑफ वैकेंसी है, नंबर ऑफ वैकेंसी मैंने जब आपको कुछ दिन पहले बताई थी 280 के आसपास कर थी, लेकिन इस समय नंबर ऑफ वैकेंसी बढ़ गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी आज की तारीख में 350 प्लस है हो, और ये आपकी जो नंबर ऑफ वैकेंसी जब तक नोटिफिकेशन आएगा हो सकता है कि आपकी जो वैकेंसी 400 प्लस हो जाए और रिजल्ट आए जब तक ये रिजल्ट नोटिफिकेशन पर जो टोटल वैकेंसी है ये 500 के आसपास करीब हो सकती है। और इसमें जो ज़्यादातर वैकेंसी है वो आरओ की वैकेंसी है। आरओ की वैकेंसी इस बार हाँ, आप ये मानना 300 प्लस रहने वाली है। बहुत अच्छा मौका है आपके पास आरओ बनने का, इस बार समीक्षा अधिकारी बनने का। तो ये गाइज मैंने आपको नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग बात बता दी और जो नंबर ऑफ वैकेंसी उसके बारे में बात बता दी। अब हम बात करते हैं जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ थी वो कितनी गई थी। जहाँ तक बात है प्री उसकी प्री की, ये मेंस की कट ऑफ है, ये प्री की कट ऑफ है। आप एक बात ध्यान रखना, अगर आपके 125 से लेके 130 के आसपास कर मार्क्स पेन आते हैं तो 100% आपका पीटी पास हो जाएगा। इतना आपको रेंज रख के चलना पड़ेगा, क्योंकि इसमें दो चार क्वेश्चन तो आप देखते ही हैं कि जिसमें यूपीपीसीएस उल्टे सीधे आंसर देता है, उनके क्वेश्चन का फ्रेमवर्क गलत होता है। यही वजह है कि आपको इतना रेंज लेके चलना पड़ेगा। इसके लिए एक सिंपल स्ट्रेटजी ये है कि आपका टारगेट ये होना चाहिए कि 90 प्लस आप जीएस में रखो और इसके साथ साथ जो है आपके 55 प्लस, नहीं तो 50 प्लस तो आप कम से कम इसमें रखो हिंदी में।
हिंदी में अगर आपके पचपन प्लस आ गए और आप आस ला सकते हो, बहुत आसान है। तो यहाँ से आप 140 क्वेश्चन हो जाए हो जाएंगे टोटल और आप आराम से प्री पास कर जाओगे। अगर आपके जनरल स्टडी में दो चार कम भी रह गए तो भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी, लेकिन हिंदी में आप पचास में से मतलब साठ में से पचास आराम से आप ला सकते हो। तो ये गाइस मेरी तरफ से आपके लिए एक स्मॉल इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। मेंस की कट ऑफ आप देख सकते हैं, ये मैंने बता दिया है आपको, ये मेंस की कट ऑफ है, पॉज करके आप इसको देख लेना। और ये मेरी तरफ से स्मॉल वीडियो है आपके लिए, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। धन्यवाद गाइज, नमस्कार।